हेलो स्टूडेंट, मैं रमाकांत स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो बच्चे PM Yashasvi Scholarship योजना का फॉर्म भरना चाहते हैं उनका फॉर्म कब तक आएगा और कौन-कौन से बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे। अगर जो आप लोग एकदम अच्छे तरीके से PM Yashasvi Scholarship योजना की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से जुड़ करके एकदम अच्छे तरीके से इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए प्यारे बच्चों, हम लोग जान लेते हैं कि आपका फॉर्म कब तक आएगा और कौन-कौन से बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं। और लास्ट में एक चीज़ ये भी जानेंगे कि आपके एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा और सिलेबस किस तरह से पूछे जाएंगे आपके एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन और समझते हैं सारी चीज़ों को। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए आप लोग अपना जो है पिछली डाटा है, यानी कि पिछली बार किस तरह से सारी चीज़ें हुई थी। अगर जो बात की जाए फॉर्म की, तो पिछली बार फॉर्म आपका ग्यारह सात दो हज़ार तेईस को आया था। इसके कहने का मतलब ग्यारह जुलाई को आप लोग का फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया था दो हज़ार तेईस वाले सेशन में, ठीक है। तो इस बार भी अनुमान लगाया जाता है कि जून के, ठीक है, जो फर्स्ट वीक होगा, लास्ट वीक कह सकते हैं, फर्स्ट वीक में नहीं, ठीक है, लास्ट वीक में आप लोग का फॉर्म आ जाएगा, ठीक है। अगर जो लास्ट वीक तक नहीं आता तो जुलाई के पहले वीक में ही आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि पिछली बार कम टाइम मिला था बच्चों को, तो इस बार कोशिश रहेगी कि उनकी भी कि अच्छे से खासे टाइम मिले और तैयारी एकदम अच्छे तरीके से बच्चे कर पाएँ, क्योंकि आधे से ज़्यादा बच्चे वही करते हैं जब फॉर्म आ जाता तब तैयारी में लगते हैं। लेकिन से अगर जो आप लोग इसी मतलब स्कॉलरशिप का लाभ उठाना चाहते हैं तो अभी से आप लोग तैयारी में लग जाएंगे तो अच्छा रहेगा आप लोग के लिए, ठीक है। अब चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कौन-कौन से बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। तो देखिए, जो बच्चे इस समय, ठीक है, कक्षा नौवीं की पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर कह सकते हैं जो बच्चे दो हज़ार तेईस और कौन सा दो हज़ार चौबीस वाले सेशन में कक्षा आठ पास किए हैं, वो बच्चे स्कॉलरशिप के लिए नाइन्थ में अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो बच्चे दो हज़ार तेईस और चौबीस वाले सेशन में क्लास टेंथ की परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं, जो अभी, ठीक है, जल्द ही ख़त्म हुआ, आप लोग का रिजल्ट भी बहुत सारे बोर्ड का आ गया है, ठीक है, तो वो बच्चे एलेवेंथ के लिए इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी इसके बाद में चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि आपके एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होने वाला है, कि मतलब कौन-कौन से क्वेश्चन किस किस सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला पॉइंट कि आपका जो पेपर होगा ओ एम आर सीट पर होगा। ओ एम आर सीट पर होगा, इसका मतलब आप लोग समझ पाए होंगे कि सारे क्वेश्चन क्या होंगे, एम सी क्यू होंगे, ठीक है। अब कितने क्वेश्चन होंगे अगर जो इसकी बात की जाए तो यहाँ पर सारी डाटाएं लिखी गई हैं, एक बार ध्यान से देख लीजिए। मैं आपको समझा भी रहा हूँ, अगर जो आपको स्क्रीनशॉट करना होगा तो बाद में स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले आपके एग्जाम में कितने सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। ये पिछला डाटा है, अगर जो नए डाटा में कुछ चेंजिंग आएंगे तो मैं उसको ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। अगर जो बात की जाए सौ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कितने टाइम मिलेंगे, तो आपको इसके लिए दो घंटे तीस मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं।
अब ये तो समझ में आ गया कि कितने क्वेश्चन आएंगे, सौ क्वेश्चन आएंगे। अब आपके मन में ये भी सोच होगी कि कितने मतलब क्वेश्चन कहाँ से आएंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया कि मैथ से आपके तीस क्वेश्चन पूछे जाने हैं। उसके बाद में जो साइंस होगा इससे कितने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, और सामाजिक विज्ञान से ट्वेंटी फाइव, और जो जी के एंड जी ए होता है यहाँ से कितने टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस तरह से आपका पैटर्न होने वाला है, ठीक है। अगर जो नंबर की बात की जाए तो एक क्वेश्चन एक नंबर का होने वाला है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब सब बच्चे ये सोच रहे होंगे कि ये नाइन्थ के लिए है कि अलेवेंथ के लिए। तो देखिए प्यारे बच्चों, नाइन्थ और अलेवेंथ दोनों वाले बच्चों के लिए यही पैटर्न होने वाला है, इसमें कोई चेंज नहीं है, ठीक है। बाकी यहाँ पर बताया गया है सभी क्वेश्चन क्या होंगे, बहुविकल्पीय होंगे, जिनमें से केवल एक ही विकल्प सही होगा और कोई निगेटिव मार्किंग आपके एग्जाम में नहीं होने वाला। मतलब कोई क्वेश्चन गलत करते हैं तो उसके लिए नंबर नहीं काटा जाएगा, ऐसा इनका कहना है। बाकी अगर जो आगे बढ़ें तो यहाँ पर देखिए पिछले बार की ये डाटा दी गई कि उनतीस अप्रैल को पेपर होने वाला था, ठीक है। लेकिन से इस बार भी आप लोग अनुमान लगा सकते हैं कि इसी के आसपास में आप लोग का पेपर हो जाएगा, सितंबर के लास्ट वीक में एकदम अच्छे तरीके से पेपर हो जाएगा। अगर जो कोई चेंजेस होगी तो मैं बताऊंगा। बाकी मैंने बता दिया कि ओ एम आर सीट पर आपका पेपर होगा, ठीक है, ढाई घंटे का पेपर होगा, ठीक है। और बताया गया है कि परीक्षा केंद्र पर आपको तीस मिनट पहले पहुँचना होगा, ये आपको बताया गया, ठीक है। बाकी यहाँ पर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो आप लोग जानना चाहते हैं कि परीक्षा किस लैंग्वेज में होगा, तो देखिए प्यारे बच्चों, आपका परीक्षा जो होगा ये हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में, मतलब बाई लैंग्वेज आपका पेपर आने वाला है, ठीक है। जिसको जो चाहिए उस तरह से एकदम अच्छे तरीके से इस फॉर्म को भर करके पढ़ाई कर सकता है, ठीक है। बाकी अब चलिए हम लोग थोड़ा सा और डिस्कस कर लेते हैं कि आपका सिलेबस, ठीक है। तो सिलेबस देखिए प्यारे बच्चों, जो बच्चे आठवीं के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, कक्षा आठवीं में हैं, ठीक है, और नौवीं के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, उनका क्या होगा, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आठवीं के एनसीईआरटी से पूछा जाएगा, और जो ग्यारहवीं के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, उनका सिलेबस दस की एनसीईआरटी से होगा। हालांकि मैंने बता दिया कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, अगर जो आप लोग वो वीडियो नहीं देखें तो जा करके उसको भी एकदम अच्छे तरीके से देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। बाकी अगर जो आगे बढ़ें थोड़ा और डिस्कस कर लें कि आपकी तैयारी कैसे कर सकते हैं, तो देखिए हम और हमारी टीम, ठीक है, एकदम अच्छे तरीके से आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए ये टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपकी तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। ये नाइन्थ वाले बच्चों के लिए है और इधर जो देख रहे हैं आप लोग ये क्या है, अलेवेंथ वाले बच्चों के लिए है, ठीक है। अब इसमें, ठीक है, आपकी क्लासेज डे बाय डे चलाई जाती हैं, तभी चल जाएगा। इसके बाद में एसएसटी की क्लास आपको सुग्रीम सर पढ़ाएंगे, ठीक है। ये सारी क्लासेज आपको रात में नौ बजे दी जाती हैं, वो भी लाइव होती हैं, ठीक है। और सारी क्लासेज एकदम फ्री हैं, तो आकर के आप लोग अटेंड कर सकते हैं। क्लास अभी जल्दी ही स्टार्ट हुआ है, तो दो तीन लेक्चर हुए हैं बस, आप लोग एकदम अच्छे तरीके से उसको आकर के कवर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बाकी जो बच्चे नाइन्थ की तैयारी करना चाहते हैं, शाम में सात बजे इनकी क्लास चलती है, तो ये बच्चे भी आकर के कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी की क्लास आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसको नहीं करेंगे तभी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैथ और, ठीक है, साइंस और एसएसटी को आपको एकदम अच्छे तरीके से कवर करना ही होगा, ठीक है। बाकी जो बच्चे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, इनसे भी जा करके जुड़ जाएंगे, तो आप लोग एकदम अच्छे तरीके से सारी जानकारियों को कलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि नोटिस।
करता हूँ आज का सेशन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। अगर जो समझ में आया है तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ठीक है। अगर जो फिर भी कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी मैंने बता दिया कि आपका फॉर्म कब आने वाला है, ठीक है। जून के लास्ट वीक में आप तक आपका फॉर्म आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आप लोग फॉर्म भर देंगे। फॉर्म जब आएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म भी करूंगा और फॉर्म कैसे स्टेप बाय स्टेप आप लोग घर से भर सकते हैं इसके बारे में भी मैं वीडियो बनाऊंगा, तो इसके लिए परेशान मत रहिएगा, ठीक है। सारी जानकारी आपको यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, ठीक है। और आप लोग व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़े रहेंगे तो वहाँ पर जो नोटिस वगैरह आता है, ठीक है, उसके बारे में भी बताया जाएगा, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग तैयारी कर सकते हैं और कोई जानकारी आपको ना समझ में आई हो तो आप लोग उसके लिए पूछ भी सकते हैं, ठीक है। हम कोशिश करेंगे कि आपके सभी क्वेश्चन का एकदम अच्छे तरीके से रिप्लाई दें, ठीक है। अगर जो कोई जानकारी ना समझ में आई तो पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी पेपर पैटर्न वाला और सिलेबस वाला, ठीक है, सिलेबस मतलब कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है, उसका अगर जो आप लोग वीडियो नहीं देखें तो जा करके देख लेंगे तो आइडिया लग जाएगा कि कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। वैसे तो एन आप लोग कवर किए लिए होंगे पहले से, ठीक है, लेकिन से अगर जो आप लोग थोड़ा सा रिविजन कर लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से आप लोग इस एग्जाम को एकदम अच्छे तरीके से क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं प्यारे बच्चों आज का सेशन आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा। अगर जो अच्छा लगा है तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के पास में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग कौन से क्लास की तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, नाइन्थ का करना चाहते हैं या फिर अलेवेंथ का, ठीक है। नाम के साथ में सभी बच्चे नाम लिखेंगे और बताएंगे किस क्लास के लिए तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है। बाकी क्लासेज आपकी स्टार्ट हैं, उसको आइए और एकदम अच्छे तरीके से पढ़ाई करिए, ठीक है। अगर जो ठीक है क्लास किए रहेंगे तो अभी से तो बहुत ज़्यादा फायदा रहेगा कि आप लोग सारी चीज़ें एकदम स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे। अब फॉर्म आ जाएगा उसके बाद में तैयारी करेंगे तो आप लोग मतलब सिलेक्शन से बहुत ही दूर रह जाएंगे, ठीक है। ओके, बाय बाय प्यारे बच्चों।